नमस्कार, मैं अजय कुमार Newsclick में आपका स्वागत करता हूं। मोदी सरकार का अंतिम साल, संवैधानिक प्रथाओं के अनुसार होना तो ये चाहिए था कि मोदी सरकार जाते जाते अपने पांच साल का लेखा जोखा देती और तीन महीने जो बचे हुए थे उनके खर्च का ब्यौरा रखती, लेकिन राजनीति में ऐसा होता नहीं है। सत्ता की राजनीति एक अलग अंदाज से चली जाती है। पांच साल काम के थे लेकिन छह बजट प्रस्तुत कर दिए। बजट प्रस्तुत किए हुए कुछ दिन हो गए हैं। उसका बारीकी से अध्ययन करने के लिए हम बातचीत करेंगे आर्थिक विश्लेषक प्रवीण झा से। तो प्रवीण झा, पहली बात तो यही उठती है कि भारत जैसा एक देश जहां पर किसानी की बदहाली है, युवाओं को की बेरोजगारी की बदहाली है, 45 साल में देखा जा रहा है कि सबसे बड़ी बदहाली नौकरी की, और ऑक्सफैम की रिपोर्ट आती है कि एक प्रतिशत लोगों के पास तिहत्तर फीसदी संपदा है। ऐसी स्थिति, और लोकतांत्रिक सिद्धांत कहता है कि समावेशी विकास होना चाहिए, इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमारा इस बार का बजट आपको लगता है किसी सवालों का जवाब देता है या केवल चुनावी मैनिफेस्टो भर है?
कुछ न कुछ हर बजट के माध्यम से जहां भी कोई एक गंभीर समस्या है उसके लिए कुछ सिग्निफिकेंट प्रयास कर सकते हैं। उसके प्रति एक जो है कहा जाए कि उदासीनता ही नहीं बल्कि एक जो पूरी सोच है वो एक विरोधाभासी किस्म की सोच है, अगर उसको हम उस दृष्टिकोण से देखें। और मैं इसको थोड़ी देर में खुलासा करता हूँ, लेकिन उसके पहले जिस बात से आपने शुरू किया, आपने कहा कि आ, कुछ संवैधानिक मर्यादाएं होती हैं, उसका पालन करना चाहिए। आ, किस संवैधानिक मर्यादा का पालन ये सरकार करती रही है? आप ये अपेक्षा क्यों कर रहे थे? इसलिए जो है मुझे कोई आश्चर्य नहीं हुआ जब टैक्स को लेके जो आमतौर पे वोट ऑन अकाउंट में या इंटरिम बजट में जिसको लेके जो है कुछ नहीं किया जाना चाहिए, और वो भी रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कुछ चीज़ें जब की जाती हैं।
थोड़ा सा आसान भाषा में
मसलन हाँ, मसलन ये हुआ कि जो कृषि को लेके या कृषकों को जो एक सहायता देने वाली बात है उसको लेके कहा गया कि ये जो चालू वित्त वर्ष है इसमें आवंटन तकरीबन बीस हज़ार करोड़ का उनके सहयोग के लिए होगा। ये तो पिछले बजट की चीज़ है। आप जो है दिसंबर से कह रहे हैं कि हम ये करेंगे, तो ये तो अपने आप में सर्वथा अनुचित है। जो बहुत गहरे संकट हैं, गहराने के पीछे जो बहुत महत्वपूर्ण कारण हैं वो हैं एक्ट्स ऑफ कमीशन। कुछ तो होता है एक्ट्स ऑफ ओमिशन कि आप कुछ नहीं करते हैं, दूसरा होता है आप कुछ करते हैं जिससे कि समस्या और गहरा जाए।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा।
इसमें खास करके दो चीज़ें जो हुई, एक तो डिमोनेटाइजेशन था और दूसरा जिस तरीके से जीएसटी को लाया गया तो डिमोनेटाइजेशन ने जो है वो एक तरह से कमर तोड़ के रख दी, खास करके ग्रामीण भारत की, खास करके जिसको हम छोटे उद्योग कहते हैं, एमएसएमईज जो हैं उन सब की।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो ये तो अपेक्षित था। उसके बाद मैन्युफैक्चरर्स ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट देखें जिसके तीन लाख मेंबर्स हैं और ये जो सर्वे उन्होंने किया था वो पैंतीस हज़ार एमएसएमईज के साथ किया था। हर धड़े में, माइक्रो में, स्मॉल में, मीडियम में, हर धड़े में आप देखिएगा कि तकरीबन 20 से लेके 40 प्रतिशत बेरोजगारी डिमोनेटाइजेशन की वजह से हुई।
आपने पूरा कहा कि एक्ट ऑफ कमीशन का मसला है कि मतलब एक्ट ऑफ कमीशन को कहें तो जैसे कि हम काम करना ही नहीं चाहते हैं, उधर देख ही नहीं रहे हैं, ये छूटा इरादा ही नहीं है काम करने का हमारा। और इरादे के तौर पर हमने ये दिखाया कि किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए हम उसे छः हज़ार रुपये सालाना देंगे, यानी कि पाँच सौ रुपये मंथली देंगे, जबकि कॉस्ट आती लगभग पंद्रह हज़ार है एक फसल की, इंडियन एक्सप्रेस का एक आंकड़ा है। यानी कि पाँच सौ रुपये जब हम देंगे किसी को, एक किसान को, तो आपको लगता है कि जो किसानी की समस्या है वो इससे ठीक ठाक होगी?
जो ये दे रहे हैं, आपने कहा 2000 की जो घोषणा है, अगर वो कितना साढ़े सात बैग यूरिया, हाँ, आप अगर ज़्यादा जो महंगे फर्टिलाइज़र्स हैं, जैसे डीएपी हो गया, वो सब आप पूरा पैकेट लेके देखना चाहें तो कोई किसी का दो बैग मिलेगा, किसी का डेढ़ बैग मिलेगा, किसी का <laughs> ढाई बैग मिलेगा।
हाँ हाँ।
तो तो आप कर क्या रहे हैं ये?
इसको थोड़ा दूसरे तरह से अगर हम देखें इसी सवाल को, जैसे कि राहुल गांधी का एक वक्तव्य है कि हम यूनिवर्सल बेसिक इनकम देंगे, और अचानक से ऐसा आता है बजट में सुनने को मिलता है कि भाई पाँच सौ रुपये मंथली देंगे। पाँच सौ रुपये मंथली देने का मतलब कि पाँच सौ रुपये हम मंथली देंगे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तौर पे, कि सीधे आपके जेब में जाएगा। और भारत सरकार बहुत सारी योजनाएं भी चलाती हैं, जैसे फर्टिलाइजर सब्सिडी, किसी उर्वरक क्या कहते हैं कि बिजली पे सब्सिडी, बहुत सारी सब्सिडियां होती हैं। तो अगर स्टेट पाँच सौ रुपये दें और पाँच सौ रुपये में इतनी बड़ी महंगाई, इतना बड़ा समाज, सब कुछ है, हमको सोचने का मिले, हम सोचने को हमको ना मिले कि हम इसको खर्च कहाँ पे करें, उससे अच्छा ये नहीं हो सकता कि स्टेट इसी को सब्सिडी में बदल के दे सकती थी?
देखिए, निश्चित तौर पे ये जो है, इसके कई आप अगर जो आपकी जो भी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है जिसको आप एड्रेस करना चाहते हैं, उनके समस्याओं को एड्रेस करना चाहते हैं, उसके लिए दो किस्म के रूट्स हैं। एक तो ये है कि आप डायरेक्ट ट्रांसफ़र्स करें और जिसको डीबीटी कहा जाता है आजकल, और सोच ये बन रही है कि उसी दिशा में हमें जाना चाहिए। एक तो वो मुद्दा है। दूसरा है कि ये जो किया जाए किस हद तक किया जाए कि कुछ जो भी आपकी आय है उस पर एक एडिशनल एक सहायता जो है, तो एक तरह से इनकम टॉपअप वाली बात वो है, वो करने की।
सहायता हाँ। हम्म
अब सवाल ये है कि कुछ किस्म के इनकम ट्रांसफर्स बड़े सही होते हैं, लाजमी होते हैं।
हम्म
मसलन आप रिटायर करते हैं किसी भी सेक्टर से, आपको पेंशन मिलता है, वो डायरेक्ट ट्रांसफ़र है।
हम्म हम्म
जो आपका बनता है वो आपके महीने आपके खाते में हर महीने पहुंच जाता है, वो ठीक है।
मिलता है। हम्म
लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐसी हैं, जैसे मान लीजिए शिक्षा है या स्वास्थ्य, इन सबको अगर आप सब्सटीट्यूट करने की सोचें, चाहे वो आप वहाँ सब्सिडी दे रहे होंगे या डायरेक्ट प्रोविजनिंग कर रहे होंगे, तो जो सब्सिडी की आपने बात की कि अगर उसके माध्यम से आप कर रहे हैं तो स्टेट कहीं ना कहीं उसको जो पब्लिक प्रोविजनिंग का जो दायरा है उसमें लाती है।
हम्म हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
तो उसको हटा के अगर आप इनकम सपोर्ट के तौर पे उसको रिप्लेस करते हैं तो ये पूरी तरह से सर्वथा गलत है ये।
हम्म हम्म
तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं, मसलन स्कॉलरशिप है, आप देते हो, बड़ी अच्छी चीज़ है, वो एक डायरेक्ट ट्रांसफ़र है, वो मिलना चाहिए लोगों को।
लेकिन फिर भी एजुकेशन का जो बजट है, मैंने इसी में देखा, साल दर साल कम होते जा रहा है।
हम्म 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 उसको अगर आप देखें कि as a proportion of GDP, अगर उस उस दृष्टिकोण से देखें आप तो आंकड़े आपके पास हैं।
पब हाँ। हम्म हम्म। तो हाँ हाँ, साल दर साल ये कम होते जा रहा है as a proportion of union GDP, union budget भी और as a proportion of GDP भी, दोनों तौर पे ये कम होते जा रहा है। पिछले क्या कहते हैं, पिछले साल 2017-18 में 0.48 था और इस समय 0.45 प्रतिशत। हम्म
सही बात नहीं, देखिए इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है कि Social sector by and large इनकी प्रायोरिटी नहीं रही है। और ये मैं सिर्फ बजटरी एलोकेशन के हिसाब से नहीं कह रहा हूँ। अगर आप देखें कि स्कूलों के साथ क्या हुआ है, कई राज्य हैं किसी कहीं सत्रह हज़ार स्कूल बंद हो गए, कहीं पाँच हज़ार स्कूल बंद हो गए हैं।
हम्म
कह रहे हैं कि साहब हम आ, आ, उनको हम रैशनलाइज कर रहे हैं, लेकिन अगर रैशनलाइज कर रहे हैं तो आपने जो शिक्षा का अधिकार दिया वो क्यों दिया?
हम्म हम्म
तो इस तरीके से जो है, चाहे अब वो दूसरा आप देख लीजिए, मसलन जो फूड सिक्योरिटी एक्ट जब कांग्रेस ला रही थी, यूपीए सरकार ला रही थी, तब ये कहा गया था कि साहब ये तो बहुत कम दे रहे हैं, हाँ हम तो जो है आगे बढ़ के देंगे।
हम्म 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 हम्म
पहला काम क्या होता है जब ये सरकार आती है, एक कमेटी बनती है, शांता कुमार कमेटी, वो क्या कहती है, तो जो है उसको कम कर दो।
हम्म
तो सोशल सेक्टर्स को लेके, सोशल सिक्योरिटी को लेके जो नीतियां और आवंटन दोनों रही, दोनों पे बहुत बड़े प्रश्न चिन्ह हैं।
हम्म हम्म
उन उन उन
और ये भी देख ये भी देखिए सर, Social Sector वाले स्कीम में जो भी हैं, ऐसा लगता है कि स्टेट का जो जन कल्याण का काम था वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बदल गया है।
बिल्कुल बिल्कुल,
सब की सब बीमा स्कीम निकल रहे हैं, जैसे कि आयुष्मान भारत आप ले लीजिए, और Health का क्या कहते हैं बजट ही कम कर दीजिए, पब्लिक Health केयर के नाम पे कुछ भी नहीं।
हाँ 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 हाँ, नहीं बिल्कुल सही बात है।
इन सारे मसलों को थोड़ा सा
हम्म नहीं, ये, ये इसमें वही कह रहा हूँ, देखिए इसमें कई चीज़ें तो ऐसी हैं नीतियों के लिहाज से वो एक तरह से कॉन्टिन्यूएशन है यूपीए सरकार की सोच की, लेकिन आ, हुआ ये कि और ज़्यादा एग्रेसिव ढंग से ऐसी चीज़ें जो जिन पे प्रश्न चिन्ह है उसको प्रमोट किया गया। बीमा का मार्ग, तो बीमा का मार्ग नया नहीं है, ये जो है पिछली सरकार के समय से ही जो है देश झेल रहा है और उस पर काफ़ी हम जानते हैं, अध्ययन हो चुका है।
कुछ एक दो कमियां उसकी क्या है मतलब?
नहीं, मसलन उसमें जो है फ़ायदा किसको होता है? फ़ायदा मूलतः जो है वो इंश्योरेंस कंपनीज को होता है। जो इसमें आपको स्टेट के लिए भी जो कॉस्ट है, जो स्टेट कॉस्ट इनकर करती है, अगर आप वही आप पब्लिक प्रोविजनिंग खुद करते तो उस पर जो आपको कॉस्ट होता, उसकी बजाय अगर आप प्राइवेट के माध्यम से करा रहे हैं तो प्राइवेट सेक्टर तो कॉस्ट प्लस प्रॉफिट लेगा ना। तो आप बस इतना सा जोड़ के देखिए तो बहुत स्पष्ट हो जाएगा आपको कि क्यों ये गलत मार्ग है। वो शिक्षा के क्षेत्र में, चाहे स्वास्थ्य के क्षेत्र में, या जो भी इस तरह की बुनियादी ज़रूरतें हैं, इसमें ये जो पीपीपी जो है ना, ये बेसिकली क्या हो जाता है कि private profit at the cost of public sector. असल मतलब पीपीपी का यही होता है। और पब्लिक सेक्टर के पास अपना तो कुछ है नहीं, वो तो समाज का ही लेती है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो फिर वो जो चोट है वो समाज को पड़ती है, समाज पे जाती है। तो इसको इस तरीके से देखने की आवश्यकता।
अब ये इनके उस पे ये टैक्स स्ट्रक्चर वाले मसले पर आते हैं, जो उन्होंने पाँच लाख के से कम आय वाले को छूट दे दी है। तो ये देखें कि आय में तो क्या कहते हैं, जो आय का जो रियल इन्फ्लेशन के हिसाब से, नॉमिनल इन्फ्लेशन जो अर्थशास्त्र का टर्म होता है, उसके हिसाब से देखा जाए तो वो बराबर ही है, मतलब कुछ उसका फ़ायदा।
देखिए, दो दो चीज़ें आपको ध्यान में रखने वाली यहाँ पे बहुत आवश्यक हैं। एक तो 2014 के कैंपेन के पहले बार बार कहा गया कि पाँच लाख की सीमा रेखा तक जो आय है उसको टैक्स के दायरे से बाहर ले आना चाहिए, मुक्त कर देना चाहिए। इनका कैंपेन ये था, हाँ, जेटली साहब ने कई बार कहा था और उसके बाद रिपीटेडली आप ये बात दोहराते रहे कि नहीं ये हम करेंगे, हम करने वाले हैं, होना चाहिए इत्यादि। आप कब करते हैं ये? इंटरिम बजट में, आखिरी इंटरिम बजट में। दूसरी चीज़ क्या है कि हुआ ये है कि जो इन्होंने स्लैब में चेंज नहीं किया यहाँ पे, जो 87 ए जो अपना टैक्स की जो कई सारे नियम कानून है उसमें, उसके माध्यम से आप कितना मैक्सिमम सेविंग्स के माध्यम से, जो परमिसिबल किस्म के जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उसके माध्यम से आप कहाँ तक बचा सकते हैं। तो बचाने के लिए जो है आपको इस किस्म के इन्वेस्टमेंट करने होंगे जिससे आपकी कुल आय, टैक्सेबल आय जो है, एक तो कुल आय है, कुल आय आपकी 9 लाख भी हो सकती है, लेकिन अगर आप टैक्सेबल आय इन तरह के इन्वेस्टमेंट के माध्यम से 5 लाख से नीचे ले आते हैं तो आपको 9 लाख पे भी जो है आ, कुछ नहीं देना पड़ेगा। इसकी जो पॉलिटिकल मैसेजिंग है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म
और उसके ये बहुत सारे उससे उस दायरे के ऊपर भी जो लोग हैं, जैसा मैं आपको बता रहा था, जो चीज़ें इन्होंने इस बजट में आ, कहा है उसके माध्यम से अगर आपके पास कोई स्मार्ट सीए हो हम्म, तो नौ साढ़े नौ दस लाख तक भी जो है आप वहाँ तक की आय वाले जो हैं वो अपना अप्रोप्रिएट इन्वेस्टमेंट के माध्यम से जो है आ, आप फिर उस टैक्स के दायरे से बच सकते हैं।
हम्म कर लेगा, एग्जेम्प्ट कर।
मैं आपकी बात पे अब आ रहा हूँ कि दस परसेंट जो जनरल कैटेगरी में लोग हैं उनके लिए रिजर्वेशन की बात कही गई शिक्षा में और रोज़गार में।
हाँ हाँ हाँ।
उसके लिए क्या सीमा रेखा तय की गई? आठ लाख।
आठ लाख रुपए।
तो अगर आठ लाख आप सीमा रेखा बनाते हैं, आपकी खुद की सोच में बता रहा हूँ, सरकारी सोच बता रहा हूँ कि गरीबी रेखा के लिए या पुअर कैटेगरी के लिए, गरीबी रेखा मत कहिए उसको, लेकिन जो जिनको वो पुअर की तौर से ट्रीट करेंगे, सोचेंगे जिनके बारे में, तो वहाँ आप आठ लाख रखते हैं और यहाँ फिर आप जो कहते हैं पाँच लाख, तो एक तार्किक जो समीकरण होना चाहिए।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। हम्म हम्म। आठ लाख कि पाँच लाख रुपए। समीकरण नहीं है। हाँ, संतुलित नहीं है।
हाँ, तो अब उसमें जो इस तरह की विसंगतियां हैं वो वो भी तो मिला जुला के है।
हाँ बताता है कि चुनाव के लिए चीज़ें।
और अगर कोई एक चीज़ जहाँ तक इस टैक्स के माध्यम से, सॉरी टैक्स नहीं बल्कि इस यूनियन बजट के बारे में बोल रहा हूँ, जिस चीज़ का शायद सबसे सिग्निफिकेंट इनको अगर कुछ फ़ायदा मिलेगा, अब कितना मिलेगा कहना मुश्किल है, लेकिन <clears throat> अगर कहीं कुछ मिलने की गुंजाइश है, सिर्फ उस प्रोविज़न की मैं बात कर रहा हूँ जो बजट में प्रोविजंस हैं उसके माध्यम से, तो शायद सबसे सिग्निफिकेंट यही है। हाँ, और मैं हाँ इस संदर्भ में बस एक और बात इस इससे परे एक और बात कहना चाहता हूँ। इस बजट में जो जो कहते हैं ना, जिसको लोगों ने बिग टिकट आइटम्स कहे, एक तो ये टैक्स वाली बात थी, दूसरी ये जो हाँ फार्मर्स को, किसानों को कैसे सहयोग दिया जाए, और तीसरा कहा गया कि कैसे जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर वर्कर्स हैं हम्म, आ, उनकी मदद की जाए।
हम्म हम्म ये भी पेंशन स्कीम।
अब अगर आप पेंशन स्कीम जो है, अब वो जो है समझिए कि आ, इतनी भ्रांतिजनक चीज़ है।
हम्म
वो क्यों? क्योंकि कहा गया कि वो कंट्रीब्यूटरी है। 18 से 40 वाला जो एज बैंड है, अगर आप उस उम्र के दायरे में आते हैं तो आप कंट्रीब्यूट करेंगे। 18 में आप पचपन रुपये से शुरू करेंगे, उनतीस पे जाके वो सौ रुपये हो जाता है। आप कंट्रीब्यूट करेंगे, आपका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा, तो तकरीबन 20 वर्ष बाद
हम्म
जो 40 के हैं वो आज कंट्रीब्यूट करना शुरू करेंगे, पेंशन उनको 60 वर्ष की उम्र में मिलना है, 20 वर्ष बाद आपको जो है तीन हज़ार रुपये।
हाँ हाँ। तीन हज़ार रुपये। हम्म हम्म हम्म। जबकि महँगाई दर और सारी चीज़ें लेकर के।
एक तो वो चीज़ें हैं, दूसरा आप इसको एक यूनियन बजट में क्यों कह रहे हैं ये कि हम उनको पेंशन दे रहे हैं। आप आज 20 वर्ष बाद क्या होगा नहीं होगा आप वो तो अलग बात है ना, लेकिन एक योजना आप अभी शुरू कर रहे हैं ये कहते हुए कि नहीं जिससे कि लोगों का अनऑर्गेनाइज सेक्टर वर्कर्स को फ़ायदा होगा। फ़ायदा अगर 20 वर्ष बाद होगा तो एक तरह से वो तो दिवा स्वप्न वाली बात हो जाती है ना कि आप वो बीरबल वाली खिचड़ी है वो, आप दिखा रहे हैं कि वहाँ देखो वो होगा है ना, और वो तीन हज़ार रुपया उस समय तक जैसा आपने कहा वो क्या होगा वो भी सोचने समझने वाली बात है।
और और इस समय कर रहे हैं। और डेटा भी नहीं है, डेटा कहाँ से मिलेगा?
तो अच्छा, उस उसमें अगर आपको कुछ करना ही था तो एक ओल्ड एज पेंशन का जो प्रावधान है आप उसको स्ट्रेंथन करते, जिसको लेके एम के एस एस और बहुत सारी संस्थाएं मांग करती रही हैं पिछले कई वर्षों से। आखिरी बात इस संदर्भ में ये है कि मिला जुला के आपको किसी भी बजट को आप अगर असेस करना चाहते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण आंकड़ा होता है कि आपका जो जिसको कहते हैं ना फिस्कल स्पेस वो क्या है, उसको हम कैसे मापते हैं, जो एक्सपेंडिचर GDP रेशियो है कि आपका GDP कितना बढ़ा उस उस हिसाब से जो है एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा।
उसके हिसाब से एक्सपेंडिचर
अगर आप देखें, आप इस डॉक्यूमेंट में आपके पास जो सीबीजीए का डॉक्यूमेंट है इससे आपको स्पष्ट हो जाएगा कि 14-15 जब ये आए सरकार में तब से तब था ये चौदह दशमलव चार प्रतिशत टैक्स जो एक्सपेंडिचर GDP रेशियो जो है, ये जो बीई है 19-20 के लिए ये हो गया बारह दशमलव सात प्रतिशत, यानी कि तकरीबन डेढ़ प्रतिशत उसमें घटौती हुई है।
पहला ही। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। सात सात हाँ।
तो आप जिसको ज़रूरी खर्च समझते हैं वो कैसे बढ़ा पाएंगे अगर आपका एक्सपेंडिचर GDP रेशियो जो प्रपोज एक्सपेंडिचर GDP रेशियो वो घट घट रहा है, तो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं जो बहुत महत्वपूर्ण ज़रूरतें हैं, बहुत बुनियादी ज़रूरतें हैं, आ, उनको आप नज़रअंदाज करेंगे, उनको दरकिनार करेंगे, तभी ये संभव हो सकता है। नहीं, मिला जुला के पूरा परिदृश्य जो है, देखिए जो, जो कई लोगों ने कहा, किसी एक न्यूज़पेपर में हेडलाइन था हिंदी के किसी अखबार में कि नोट फॉर वोट। हाँ, तो बात तो सही है कि वो कोशिश यही है, लेकिन इससे कितना उनके वोट में वो तब्दील हो पाएगा। वैसे भी इंडिया में क्या वोट में तब्दील होता है और उसमें आर्थिक नीतियां जो हैं कितना महत्वपूर्ण होती हैं, आ, ये भी एक गंभीर चर्चा का विषय है, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कोई बहुत एक सिंपल सा इक्वेशन होता है। आ, कई चीज़ों को आपको लेके उस उस दायरे में रखना पड़ेगा।
जिसका एक राजनीतिक परिदृश्य जो है उस पर कोई गंभीर या सबल प्रभाव जिसको आप कहेंगे वो हो। लेकिन हाँ, कुछ हद तक तो निश्चित तौर पे इसका एक अपना परिणाम होता है, होगा। और जैसा मैंने कहा कि जो अब तो इन्होंने एक एक चर्चा में एक नया जो फ्रेज़ लाया कि नियो मिडिल क्लास, और उसमें बेसिकली पॉलिटिकल इंटेंशन वहाँ ये है कि ये जो है इसको हमने क्रिएट किया है नियो मिडिल क्लास, लेकिन उसमें क्या पता कि जो बाकी मिडिल क्लास है, अपर मिडिल क्लास है, वो किस हद तक इनके समर्थन में रहे। तो ये इस तरह के प्रश्न जो हैं। लेकिन जो ग्रामीण भारत, जो रोजगार, जो इस सब तरह की एक विकराल समस्याएं जो हमारे सामने हैं, कुछ कोशिश की जा सकती थी।
हम अक्सर हाँ क्या करते हैं कि राजनीति की बातें सुनते हैं कि एक नेता ने दूसरे से क्या कहा, एक पार्टी ने दूसरे से क्या कहा, और बजट के बारे में हम ये समझते हैं कि इसमें ये बताया जाए कि आय कहाँ से होगा, खर्चा कहाँ पर होगा। जब पूरा विश्लेषण कर लिए तो ये पता चला कि राज्य राज्य नहीं रहा है, पब्लिक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन बदलने लगा है। तो जूझते रहिए इन सारे सवालों से और देखते रहिए Newsclick. शुक्रिया।